आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आप अपने फ़ोन से किसी को कॉल कर रहे हैं, यहाँ पर कॉल करने पर आपको इस टाइप से प्रॉब्लम आ रही है, mobile network is not available, connect to a wireless network to make a call. तो ये प्रॉब्लम आप कैसे ठीक कर सकते हैं, आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। यहाँ पर आपको इसके लिए सबसे पहले इसे कैंसिल करके बाहर आ जाना है। उसके बाद आप अपने फ़ोन में यहाँ पर अपने फ़ोन की सेटिंग्स को ओपन कर लीजिए। फ़ोन की सेटिंग्स में आने के बाद आपको यहाँ पर अपने नेटवर्क एंड इंटरनेट सेटिंग्स में जाना है या फिर अपनी डुअल सिम यानी कि मोबाइल नेटवर्क सेटिंग्स में जाना है। उसके बाद आपको एक ऑप्शन मिलेगा सिम कार्ड्स के नाम से, तो सिम कार्ड्स पर क्लिक करिए। यहाँ पर आपको चेक करना है जिस नंबर से आप यहाँ पर कॉल कर रहे हैं, यानी कि जिस सिम से आपने कॉल डायल किया है, अगर वो सिम यहाँ पर आपकी सेटिंग्स से डिसेबल है, यानी कि जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर अगर आपका इस टाइप से इनेबल नहीं है तो इस पर क्लिक करके आप इसे इनेबल कर लीजिए। यहाँ पर ये इनेबल होने के बाद ऐसा पेज आएगा आपके सामने, तो ओके करिए। उसके बाद आप बैक आ सकते हैं। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा, अगर आपके फ़ोन में एयरप्लेन मोड या फिर फ्लाइट मोड है यानी कि इनेबल है तो आप इसे बंद कर दीजिए इस टाइप से। उसके बाद मोबाइल नेटवर्क का एक ऑप्शन है, मोबाइल नेटवर्क पर क्लिक करिए। उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे एक ऑप्शन मिलेगा एक्सेस पॉइंट्स नेम का, इस पर क्लिक करके ऊपर तीन डॉट पर क्लिक करिए और यहाँ पर एक ऑप्शन आ जाएगा रीसेट टू डिफ़ॉल्ट, इस पर क्लिक कर दीजिए। यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट करना होगा और ये करने के बाद आपको बैक आ जाना होगा और उसके बाद आपके सामने एक ऑप्शन आएगा ऑटोमेटिकली सेलेक्ट नेटवर्क। अगर आपका ये ऑफ रहता है तो आप इसे चालू कर लीजिए और अगर आपके फ़ोन में ये ऑलरेडी ऑन है तो इसे बंद करिए और यहाँ पर ये फिर से नेटवर्क सर्च करेगा। यहाँ पर उसके बाद जिस कंपनी की आपकी सिम है उसे सेलेक्ट करके इसे इनेबल कर लीजिए। उसके बाद अपने फ़ोन में यहाँ पर आपको पावर बटन को प्रेस करके रखना है और रीस्टार्ट का ऑप्शन आएगा तो अपने फ़ोन को आप बंद करके यानी कि रीस्टार्ट कर लीजिए। उसके बाद आपको यहाँ पर चेक करना है, आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। जैसे कि आप देख सकते हैं अब हमारा कॉल यहाँ पर डायल हो जाएगा। तो इस टाइप से आप ये प्रॉब्लम ठीक कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।